हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका BITCOIN DUNIYA में। मैं संजय राव। दोस्तों आजकल आप लोग brc20 token के बारे में सुन रहे होंगे। ये टोकन बहुत ज़्यादा ट्रेंड हो रहा है और बहुत सारे लोग इस टोकन में प्रॉफिट बना रहे हैं। तो आज की वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर है, brc20 token एक्चुअली में है क्या, किस प्रकार से इसको mint कर सकते हैं, किस तरह से buy sell कर सकते हैं, और एक्चुअली में ये एक बड़ा मौका है हमारे पास कि एक हमारे साथ बड़ा धोखा हो सकता है, वो भी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में मिलेगी। और चीज़ दोस्तों, अगर आप लोग को brc20 token के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है, इस वीडियो को आप लोग देखेंगे तो आपको ए टू जेड जानकारी हो जाएगी, क्योंकि मैं बहुत ही सिंपल तरीके से आप सभी को इस वीडियो में समझाऊंगा। अब सबसे पहले जानेंगे brc20 token एक्चुअली में है क्या। आप लोग देखते होंगे दोस्तों, जितने भी नए टोकन मार्केट में आ रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं ये न्यू cryptocurrency की लिस्ट है। इसमें आप लोग देखेंगे ब्लॉकचेन, ये इथेरियम ब्लॉकचेन दिख रहा होगा, सोलाना दिख रहा होगा, बीएनबी, और इसके अलावा फैंटम हो गया, पॉलीगॉन हो गया। तो ये जितने भी टोकन लॉन्च हो रहे हैं, ये सारे लॉन्च हो रहे हैं अपने इथेरियम, सोलाना या अदर जो ब्लॉकचेन है उस पर। लेकिन आप लोगों ने ये कभी नहीं सुना होगा बिटकॉइन पे कोई टोकन लॉन्च हो रहा है। बिटकॉइन को केवल buy sell के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन ये चीज़ भी पॉसिबल हुआ दोस्तों 2021 में 12 जून को बिटकॉइन का टैपरूट अपग्रेड आया, जिसके बाद ये पॉसिबल हो पाया और आज के डेट में हम लोग को brc20 token दिख रहे हैं। अब जिस प्रकार से इथेरियम ब्लॉकचेन पे कोई टोकन लॉन्च होता है तो उसको हम लोग ERC20 बोलते हैं। इसके अलावा बाइनेंस स्मार्ट चेन पे कोई टोकन लॉन्च होता है या क्रिएट किया जाता है तो उसको हम BEP20 बोलते हैं। उसी प्रकार से दोस्तों जितने भी टोकन अभी बिटकॉइन पे लॉन्च हो रहे हैं उसको brc20 token कहा जा रहा है। अब ये brc20 जो टोकन है ये अदर जो टोकन है जैसे कि BEP20 हो गया, ERC20 हो गया, उनसे अलग कैसे, तो आप सबको बता दो दोस्तों, जो ERC20 token है या जो अदर ब्लॉकचेन के जो टोकन है जो क्रिएट किए जाते हैं, उसमें अगर आप देखेंगे तो जो टोटल टोकन होता है उसमें से कुछ पार्ट एडवाइजर्स के पास रहता है, कुछ उनकी टीम के पास रहता है, कुछ उनके फाउंडर के पास रहता है, कुछ ये टोकन अपने पास रखते हैं कि आने वाले दिनों में आ, किसी तरह का एक्सचेंजों पे लिस्टिंग के समय जरूरत पड़ेगी तो उस समय इसको इस्तेमाल करेंगे। और इसके अलावा आप देखेंगे तो टोटल ये मार्केट में नहीं रिलीज करते हैं सारे टोकन। जैसे आप लोग यहाँ पर सर्कुलेटिंग सप्लाई देख रहे होंगे तो जो सर्कुलेटिंग सप्लाई है वो केवल मार्केट में है, बाकी जो टोकन बचे हुए जैसे 61.30% करीब ये जो सैंड टोकन है ये मार्केट में है, बाकी जो 39% के करीब का वो अभी इनकी टीम के पास ही है, जिसको वो धीरे धीरे करके मार्केट में रिलीज करते हैं। तो मतलब कि पूरा टोकन मार्केट में नहीं आता है। लेकिन वहीं brc20 जो टोकन है दोस्तों, वो जैसे ही किसी के द्वारा क्रिएट किया जाता है वो पूरा टोकन मार्केट में आ जाता है। और जिस प्रकार से अदर लोग उस कॉइन को बाई करते हैं, उस टोकन को बाई करते हैं, उसी प्रकार से जो क्रिएट किया हुआ व्यक्ति है वो भी उसको बाई करता है। तो ये डिफरेंस है ERC20 और brc20 token. अब जैसे अदर कॉइन के बारे में, टोकन के बारे में हम लोग को जानकारी लेनी होती है तो हम लोग कॉइन मार्केट कैप का इस्तेमाल करते हैं। उसी प्रकार से brc20 के जो टोकन है उनके बारे में जानकारी लेने के लिए brc20.io एक वेबसाइट है, वहाँ पे आपको आके आपको जो है इन सारे टोकन के बारे में जानकारी मिलेगी। यहाँ आप देख सकते हैं टोटल मार्केट कैप आज के समय वन बिलियन के करीब आ गया है और जो टोकन क्रिएट किए गए हैं वो लगभग चौदह हज़ार तीन सौ टोकन क्रिएट किए जा चुके हैं। चौबीस घंटे का वॉल्यूम आप देख सकते हैं लगभग दो सौ अट्ठारह मिलियन डॉलर के करीब का है। यहाँ पे आप लोग अगर टोकन के नाम देखेंगे तो ये आप लोग को आईडी दिख रहा होगा और ये हैशटैग वन दिख रहा होगा। इसका मतलब है दोस्तों ये जो brc20 है, brc20 पे जो फर्स्ट टोकन क्रिएट किया गया है वो है ORDI। उसके बाद जो सेकेंड टोकन है वो मेमे है। एक और brc20 में मैं डिफरेंस बताना चाहूँगा, आप लोग देखते होंगे अदर जो ब्लॉकचेन है जैसे कि ERC20 पे जो टोकन क्रिएट किया जाता है तो सेम नाम से सेम लोगो इस्तेमाल करके आ, बहुत सारे आप लोग को फेक टोकन भी दिखते होंगे। लेकिन इसमें खास बात यह है कि अगर एक बार एक टोकन यहाँ पे क्रिएट किया जा चुका है एक नाम से तो सेम नाम से कोई अदर टोकन नहीं क्रिएट किया जा सकेगा। ये जो टोकन है फर्स्ट क्रिएट किया गया, सेकंड नंबर पे मेमे, उसके बाद जो है पंक, ये ये जो आप लोग को रैंक दिख रहे होंगे ये कब कब brc20 पे क्रिएट किया गया वो बता गया। बाकी पॉपुलैरिटी के हिसाब से यहाँ पे ये जो रैंक बन रहा है फर्स्ट नंबर पे है ORDI, फिर पेपे, फिर नए, ये सारे टोकन यहाँ पे दिख रहे हैं। अब brc20 token को अगर आप लोग को बाई करना है तो आप लोग को आना पड़ेगा यूनिसेट पे। यहाँ पे आपको आके उन कॉइन्स को आप बाई सेल और मिंट कर सकते हैं। और बाई सेल और मिंट में अंतर क्या है मैं आप लोग को बताना चाहूँगा। फर्स्ट टोकन डिप्लॉय होता है और वो किसी के पास नहीं होता, तब कम्युनिटी जो है उसको मिंट करती है, फिर इसके बाद इन टोकन को बाय और सेल किया जाता है। अब अगर आपको मिंट करना है या बाई सेल करना है तो सबसे पहले जो स्टेप है वो है यहाँ पे डाउनलोड्स पे जाना पड़ेगा। डाउनलोड्स पे जाने के बाद यहाँ पे आपको इनका जो वॉलेट है उसको हमको डाउनलोड करना पड़ेगा। अब उसके बाद आपको यहाँ पे क्रिएट न्यू वॉलेट करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे आप अपना पासवर्ड डाल दीजिएगा, यहाँ पे क्रिएट कर देना है और क्रिएट पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बारह अंकों का सीक्रेट की मिलेगा। इसको आप सेव कर लीजिएगा कहीं और इसको ओके कर दीजिएगा। तो ये आपका वॉलेट यहाँ पे क्रिएट हो गया। अब जैसे कि आपको आ, किसी भी टोकन के बारे में जानकारी लेना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके ऐसे पेपे है, आ, इसको आप इसके बारे में जानकारी लेना है तो आप ले सकते हैं। कब कब इसका प्राइस कितना गया है, इसका मार्केट कैप कितना है, ये सारा डिटेल यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ठीक है, ये तो अपना हो गया brc20io.com पे। और इसके अलावा अगर आप लोग को यहाँ पे कॉइन देखना है कि कितना ये कॉइन मिंट हो चुका है और कितना प्रोग्रेस में है, कब ये डिप्लॉय हुआ है, तो यहाँ पे आप आगे इसकी जानकारी ले सकते हैं। ये आपको जो ORDI coin दिख रहा है इसको आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा कितनी इसकी सप्लाई थी, कितना ये मिंट हो चुका है, इसकी जो सप्लाई थी उतनी मिंट हो चुकी है। और लिमिट पर मिंट यहाँ पे लगभग वन थाउजेंड के करीब का है। आ, ये डिप्लॉयड टाइम का, इसका डिप्लॉयड टाइम कब है ये यहाँ पे आप देख सकता है। और इसके जो होल्डर्स हैं ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये सारा जो मैं बता रहा हूँ ये बात आ, किसी भी कॉइन के बारे में, तो जब आप brc20 token में इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं तो कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना है वो आप लोग को यहाँ पे जानकारी मिलेगी। ठीक है, टोटल जो ट्रांजेक्शन है यहाँ पे आपको दिख जाएंगे और जो एड्रेस हैं जिन्होंने इसको होल्ड करके रखा हुआ है। ये होल्डर्स आप देख सकते हैं। तो टॉप वन जो होल्डर्स है लगभग टू पॉइंट थ्री परसेंट के करीब इसको होल्ड करके रखा है। ये जो ट्रांसफ़र जो हुआ है ये भी आपको यहाँ पे डिटेल देखने को मिल जाएंगे। तो ये जो डिटेल आप लोग को चाहिए यहाँ पे डिटेल मिल जाएंगे। बाकी ये जो प्रोग्रेस दिख रहा है तो हंड्रेड परसेंट मिंट हो चुका है। जो अभी मिंट नहीं हुए हैं ये आप लोग को यहाँ पे दिख जैसे ये डॉज करके कॉइन है, इसके बारे में जानकारी लेना तो आप यहाँ पे आ गए इस पर क्लिक करके ले सकते हैं। ऐसे सप्लाई mint mint अभी हुआ है एक सौ आठ मिलियन के करीब, लिमिट पर मिंट यहाँ आप लोग को दिख जाएगा। और इसके अलावा डिप्लॉयड टाइम क्या है और होल्डर्स कितने हैं और नीचे आपको जो टॉप इनके होल्डर्स हैं ये आप लोग को देखने को मिल जाएगा। ये जो इन प्रोग्रेस करके यहाँ पे ऑप्शन दिखा रहा है ये आप देख सकते हैं कौन कौन से अभी प्रोग्रेस में है और कंप्लीट कौन कौन से हो चुके हैं। तो ये सारे टोकन जो है मिंट हो चुके हैं। अब ये जो इन प्रोग्रेस है इसमें अगर आपको कोई कॉइन यहाँ पे मिंट करना है तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना पड़ेगा, मिंट डायरेक्टली पे जाना है। उसके बाद यहाँ पे जो अमाउंट आपको मिंट करना है ये दिख जाएगा और रिपीट मिंट है उसको आप आगे पीछे कर सकते हैं। यहाँ पे मैं अगर दो कर देता हूँ, दो करने के बाद यहाँ पे ओके करेंगे, ओके करने के बाद फिर नेक्स्ट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों जो मिंट करने में जो फीस लग रही है वो लगभग उनतीस डॉलर के करीब लग रही है। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, ये आप मिंट करने जा रहे हैं या सेल करने जा रहे हैं, जो भी चीज़ करने जा रहे हैं उसके लिए आपको वॉलेट कनेक्ट करना पड़ेगा, जो हमने वॉलेट क्रिएट किया है। और उसके बाद उस वॉलेट में आपको बिटकॉइन भेजना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप ERC twenty को कॉइन भेज दीजिए या जो है यूएसडीटी भेज दीजिए, वहाँ पर आपको बिटकॉइन भेजना पड़ेगा और जो गैस फीस लगेगी वो बिटकॉइन के ही रूप में लगेगी। आप लोगों ने पिछले वीडियो में सुना भी, मैंने एक दिन पहले जो वीडियो बनाया था उसमें बताया था कि बिटकॉइन नेटवर्क पे बहुत ज़्यादा अभी लोड चल रहा है। इस वजह से आप लोगों ने देखा बाइनेंस ने बिटकॉइन को अपने एक्सचेंज से विड्रॉ करने पर रोक लगा दिया था। उसके पीछे रीजन यही है कि यहाँ पे जो गैस फीस के तौर पे यूज हो रहा है वो बिटकॉइन हो रहा है। तो यहाँ पे आपको गैस फीस के तौर पे इसको पे, पे करना पड़ेगा और पे करने के बाद आप यहाँ पे सबमिट करेंगे और सबमिट करने के बाद आपका मिंट होने लगेगा। और इसके अलावा अगर आप लोग को बाई करना है तो इनके मार्केट प्लेस पे आप आ सकते हैं। यहाँ पर आपको आ, सारे कॉइन दिख जाएंगे, कौन से कॉइन किस रेट पे मिल रहे हैं, आ, कितने क्वांटिटी में यहाँ पे सेल किया जा रहा है। और यहाँ पे बाई पे क्लिक करके सेम उसी प्रकार से आपका वॉलेट कनेक्ट रहेगा, तो यहाँ पे आप उसको सेल कर सकते, सॉरी बाई कर सकते हैं। और सेल करने का क्या कंडीशन है यहाँ पर आप देखेंगे, सेल करने आप आएंगे तो यहाँ पे एक कंडीशन है कि आपके पास कम से कम ट्वेंटी टोकन यहाँ पे मिंट होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे उस कॉइन को सेल कर पाएंगे। अब जैसे ही brc20 token का मार्केट कैप वन बिलियन के करीब पहुंचा है तो बहुत सारे ऐसे वॉलेट हैं जो कि इंटीग्रेशन करने के लिए तैयार हैं। यहाँ आप देख सकते हैं ये जो बिट कीप वॉलेट है ये इंटीग्रेट करने के लिए तैयार है। अब यहाँ पे जो लोग मिंट करने की सोच रहे हैं उनको मैं थोड़ा सा आइडिया देना चाहूँगा कि इन कॉइन को मिंट करना सही रहेगा। तो ऐसे कॉइन आप मिंट करिए जो कि लगभग 50 परसेंट के करीब मिंट हो चुके हों और जो होल्डर्स हों वो कम से कम 500 के करीब हो। और एक बात, अगर कोई इसमें पैसे डालने की सोच रहा है तो एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, ये जो यूनिसेट वेबसाइट है यहाँ पे भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। एक्सपेरिमेंटल टेस्ट है ये, अभी सब कुछ स्टार्टिंग है। brc20 ये जो टोकन है तो ज़्यादा अमाउंट जाने की ज़रूरत नहीं है। प्रॉफिट यहाँ पे मिल रहा है आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन इसका मतलब नहीं कि अपने पूरा पोर्टफोलियो ले जाके इसमें डाल दीजिए, ठीक है। आप अपने पोर्टफोलियो का पाँच से दस परसेंट बहुत ही अगर आप लोग इंटरेस्ट है तो टेन परसेंट चले जाइए, लेकिन मेरा सजेशन ये कि आप जो है फाइव परसेंट ही जाइएगा इन कॉइन्स में, या तो सौ डॉलर या दो सौ डॉलर से आप ट्राई कर सकते हैं। बाकी अगर आप लोग को कॉइन की लिस्ट चाहिए brc20 token के तो आप कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो पे जितना लाइक होगा कमेंट होगा मुझे पता चल गया कि उस वीडियो की आप लोग को नीड है तो मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। और इस वीडियो में अगर आप लोग को mint करने से रिलेटेड या वॉलेट क्रिएट करने से रिलेटेड, कनेक्ट करने से रिलेटेड या सेल करने बाई करने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप कमेंट करिएगा, उसके ऊपर एक बार और मैं वीडियो बना दूंगा जिससे कि आप लोगों को और भी अच्छे से समझ में आए। तो ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों इस वीडियो में अभी के लिए बस इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।